रविंद्र जटेजा के कनकसन चोड़ के बाद जब इज्वेंदर चहल को टीम मेदान में लाया गया तून्हें सिर्फ मातर 15 मिनट ही पहले मालूम चला थे कि वह भारत और अस्टेलिया की बिच पहले टीट अई हम आपको बताते हैं कि चहल ने क्या ऐसी कहानिया बताई है क आखिर कैसे और आखिर 15 मिनट में इन्हें जल से जल प्रिप्रेशन करने का टाइम मिला और फिर जब मैदान पर उत्रे तो अस्टेलिया को चारों खाने चीद कर भारत को एक गारा रहनों से जित दिलाने में अहम भूमिकाने भाई बतादू कि कंकर्शन विकल्ब के तोर पर अस्ट्रा के खिलाब सुक्रुवार को मनिका उभल मैदान पर पहले टी-20 मैच में अपनी फिरकी से मैच का पासा पलेटने वाले चहल ने बताया कि मुझे मातर 15 मिनट पहले पता चल रहा था कि मैं आज के मैच में गेंदवाजी करने वाला हूं रविंद्र जटेजव को मैच की पहली पारी के आखरी ओवर में हेलमेट पर गिन लगी थी और इसी कारण से चहल को कंकर्शन खिलाडी के तौर पर खिलने का मौका मिला सबसे पहले में अगर आप सभी को बता दू कि कंकर्शन मतलब कि हेलमेट में चूट लगने के बाद विकल्व के तौर पर दूसरे खिलाड़े को टीम में खेलने का मौका मिलता है अपनी फिरकी से चहल ने रॉन फिंच इस्टिवान इत्मित और साथ ही मैच ठूवेट को अहम विकेट लेकर भारत की जोली में जिर डाल दी तीन विकेट लेने के बाद चहल क तो मैं अब दो मैच उना गया चहल ने प्रेस कांफरेंस में कहा कि मुझे पता भी नहीं था कि मुझे इस मैच में खेलने का मौका मिलेगा लेकिन 15 मिनिट पहले ही जैसे भारत की आखरी ओपर यानि कि 20 वे भारत की बल्लेबाजी चल रही थी तब ही मुझे पता चला कि मै इस मैच में गेंदबाजी करूँगा और संदार एहसास मेरे उपर किसी का दबाब नहीं था जब हमारी बल्लेबाजी चल रही थी तो मुझे मात्र 15 मिट पते चला और फिर में तयार होकर मैदान में गया और मैंने अपना बेहतरीन पर दर्शन करते भारत को जित दिलाई चल ने कहा कि पहली पारिम उनको इस पिंडरो पर रन बनाना असान नहीं था मैंने अपनी रनीती के इसाफ से गेंदबाजी की और 162 रनों के लक्ष को पीछा करते वाशिले तीम मात्र 50 रनी बना पाई ऐसे में चल ने कहा कि हमारे टीम को उपर दबाब था लेकिन मैंने अपने अपर भरोशा रखा और मुझे जिस तरह से बिराट कुली ने मुझे भरोशा जटा तेवे टीम मैदान बुता रहा था मैंने उनके भरोशी पर खरा उतर कर टीम को इगारा रन से अहमजिय दिलाई